नमस्कार। भगवान श्री कृष्ण ने पहली बार कब गाय चराई थी और उस दिन क्या हुआ था, पता है आपको? एक छोटी सी कथा है जो आज मैं आपको बताऊं। भगवान श्री कृष्ण जब छह साल के थे तब से माँ यशोदा से जिद करने लगे कि माँ मैं भी गाय चराने जाऊंगा। तो माँ यशोदा भगवान श्री कृष्ण पर हंसी कि कन्हैया तुम अभी बहुत छोटे हो और इस छोटी उम्र में गाय कैसे चराओगे। लेकिन भगवान श्री कृष्ण तो भगवान थे। भगवान श्री कृष्ण माँ यशोदा से जिद करने लगे कि नहीं माँ, मैं अब गाय ही चराऊंगा, अब मैं गाय चराऊंगा, अब मैं इतना बड़ा हो गया हूं। माँ यशोदा जब भगवान श्री कृष्ण की जिद के आगे हार गई तो माँ यशोदा ने बोला कि जाओ अपने बाबा से पूछ के आओ। तो भगवान श्री कृष्ण दौड़े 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 नंद बाबा के पास गए और नंद बाबा से बोला कि बाबा अब मैं भी बड़ा हो गया हूं और मैं भी गायें चराने जाऊंगा जंगल में। तो बाबा भी बहुत हंसे कि कन्हैया अभी तो तुम बहुत छोटे हो और इतनी छोटी उम्र में कैसे गायें चराओगे। वो भी बाबा से जिद करने लगे। बाबा ने कहा कि चलो कोई बात नहीं, अभी तुम छोटे हो, गाय के बछड़े चराओ। तो कन्हैया नहीं माने, वापिस बाबा से जिद करने लगे कि बाबा मैं तो बड़ा हो गया हूं, अब तो मैं गायें ही चराऊंगा। तो नंद बाबा भी भगवान श्री कृष्ण के जिद के आगे झुक गए और नंद बाबा कहते हैं श्री कृष्ण को कि जाओ पंडित जी को बुला के लाओ और कोई अच्छा मुहूर्त देखेंगे और उसी दिन मैं तुमको गाय चराने के लिए भेजूंगा। भगवान श्री कृष्ण दौड़े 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 पंडित जी के पास में जाते हैं और पंडित जी को बुला के लाते हैं नंद बाबा के पास। नंद बाबा कहते हैं पंडित जी कोई अच्छा सा मुहूर्त देखिए और कन्हैया गाय चराने जाएगा। पंडित जी पंचांग खोलते हैं और मुहूर्त देखते हैं। पंडित जी थोड़ी देर कुछ नहीं बोलते। तो नंद बाबा कहते हैं क्या हुआ पंडित जी? तो पंडित जी कहते हैं कि नंद बाबा पूरे साल ऐसा कोई मुहूर्त नहीं है, अच्छा शुभ मुहूर्त नहीं है गाय चराने का, सिर्फ आज ही का दिन शुभ मुहूर्त है गाय चराने का। तो नंद बाबा कहते हैं कि आज का ही मुहूर्त निकाल दो आप, जो अच्छा हो। उस दिन कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि थी और उसी दिन भगवान श्री कृष्ण गाय चराने के लिए निकले थे जंगल में और उसी दिन को पूरा विश्व gopashtami के नाम से मनाया जाता है और उसी दिन को gopashtami का नाम पड़ा था, जिस दिन पहली बार भगवान श्री कृष्ण गाय चराने गए थे। gopashtami के संबंध में एक छोटी सी कथा और है। कहते हैं जब भगवान श्री कृष्ण इंद्र के प्रकोप से बचने के लिए अपनी अंगुली पर goverdhan parvat उठा लेते हैं इंद्र आठ दिनों तक भयंकर वर्षा करता है गोकुल में, लेकिन इतना पानी बरसाने के बाद में भी वहां कुछ नहीं बिगाड़ पाता है। जब इंद्र का अहंकार टूटता है और भगवान श्री कृष्ण से क्षमा मांगने आता है इंद्र, तब उस दिन भी कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि होती है। उस दिन को भी कहते हैं कि gopashtami के रूप में मनाया जाता है। तो इसी gopashtami के दिन भगवान श्री कृष्ण गाय चराने गए थे और यह दिन gopashtami के रूप में मनाया जाता है। इसी के साथ आज यही मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।